दोस्तों, एक भाई का कमेंट आया था कि हम कभी भी कभी कभी होता है कि जब हम socket में, जो हमारे घरों में जो socket लगे होते हैं, अगर उसमें हम कुछ भी लगाते हैं या टीवी का plug लगाया या फिर कुछ भी हम उसमें plug जब लगाते हैं तो उसमें चट की आवाज़ आती है और चिंगारी भी कभी-कभी उठती है। वो क्यों होता है? दोस्तों, ये बहुत ही बारीकी क्वेश्चन है, बहुत ही पूछा गया है ये। दोस्तों, मैं इसका आपको जवाब देना चाहूँगा। बस आपसे निवेदन है कि आप वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन बटन जरूर दबा दीजिएगा। दोस्तों, जब आप कभी socket लगाते हैं तो उसमें plug लगाते समय उसमें कभी-कभी चट की भी आवाज़ आती है और जैसे किट की आवाज़ आती है और उसमें हल्की सी चिंगारी भी उठती है। वो क्यों होता है दोस्तों? वो इसलिए होता है कि मान लीजिए कि आपके घर में कोई भी उपकरण लगा हुआ है, जैसे मान लीजिए कि ये हमारा कोई socket है, ठीक है, आप मैं आपको जीरो समझा रहा हूँ आपको, ये कोई socket है, ठीक है, ये हमारा socket है और ये हमारा कोई plug है। ये इसमें तीन पॉइंट होते हैं ना plug, ये अर्थिंग का होता है और ये phase और ये nutral. दोस्तों ये phase ये है, phase हमेशा दाहिने होता है, nutral हमेशा बाएं होता है। phase में दोस्तों आप हमेशा ध्यान रखिएगा कि जो phase होता है वो दाहिने हाथ पे होता है और nutral जो होता है वो बाएं हाथ पे होता है। अब मान लीजिए कि हमारे घर में मान लीजिए कोई टीवी लगा हुआ है, हीटर लगा हुआ है, कुछ भी है, तो उसका तो कुछ ना कुछ तो लोड होगा ही, क्योंकि उसमें भी कॉइलें होती हैं। तो अगर मान लीजिए कोई हीटर है तो उसका को कॉइल होगा, तो जो उसमें कॉइलें होती हैं तो उसका भी लोड हो गया। तो अब जब हम इसमें plug लगाते हैं तो उसमें चट की आवाज़ क्यों आती है? और दोस्तों वो जो चट की आवाज़ आती रहती है, वो चिंगारी भी आती रहती है, तो वो अगर आप ऐसे, अगर मैं आपको उसको सावधानियाँ भी बताऊंगा कि वो ना हो तो वो कैसे इससे बचा जाए। अगर आप इस चीज़ का ध्यान रखेंगे तो जो आपके socket लगे हैं वो ख़राब नहीं होंगे, वो गलेंगे नहीं। दोस्तों आपने देखा होगा कि जो socket लगे होते हैं वो बार-बार ऐसा करने से वो गलने लगते हैं। वो क्यों होता है दोस्तों मैं ये भी बताऊंगा। दोस्तों सबसे पहले आप ये समझ लीजिए कि ये कोई हमारा socket है। अब अगर इसमें हमने लोड डाला तो अगर इसका स्विच ऑन है, ठीक है, ये स्विच मान लीजिए अगर ये स्विच ऑन है, अगर ऑन अवस्था में अगर आप इसको लोड जिसमें जोड़ रहे हैं तो इसमें चट की आवाज़ आएगी आएगी और इसमें हल्की सी स्पार्किंग भी होगी। वो क्यों होता है? क्योंकि हर हीटर का कुछ ना कुछ लोड होता है। हीटर का हो गया, टीवी का हो गया, पंखे का हो गया, कुछ ना कुछ लोड होता है। और दोस्तों आपने एक चीज़ और देखा होगा कि जब भी आप किसी स्विच को एकदम से ऑन करते हैं तो उसमें भी चट से आवाज़ आती है। वो इसलिए आता है कि वो अचानक से ही लोड के साथ वो जुड़ जाता है। अब लोड के साथ जुड़ने पे इसमें ये ऐसी आवाज़ आती है, क्योंकि इसका भी लोड होता है। तो जब भी आप इसको ऑन करेंगे तो स्विच ऑन करने के समय इसमें चट की आवाज़ आएगी आएगी, चिंगारी भी होगी, क्योंकि इसमें इसका खुद का लोड होता है, कोई भी पंखा हो, हीटर हो, कुछ भी हो। अब इससे बचने के लिए आप क्या करेंगे, जब भी आप स्विच को ऑन करें, ठीक है, स्विच ऑन करने के बाद इसको अगर कोई भी लोड इसमें आप जोड़ रहे हैं, पंखे का कुछ भी हो, तो आप हमेशा जो है स्विच को ऑफ करके ही किसी भी उपकरण को plug में लगाएं, ठीक है। ऑन का अगर ऑन करके करेंगे तो ये चीज़ कंडीशन इसमें बार-बार होगा। वो अगर लोड ज़्यादा होगा तो ये बार-बार होगा, अगर लोड कम होगा तो वो कभी-कभी होता है। लेकिन जो हमारे हीटर होते हैं उसमें हैवी लोड होता है, वो ज़्यादा वाट के होते हैं, तो उसमें हमेशा ये आवाज़ आती रहती है। अगर आप स्विच को बिना बंद किए हुए अगर आप इसको डायरेक्ट इसको जोड़ देंगे plug में तो इसमें चटकी आवाज़ आएगी, चिंगारी भी उठेगी। तो आप कोशिश कीजिए कि हमेशा स्विच को बंद करके ही आप इसको इसमें लगाइए, तो ये दिक्कत नहीं आएगी। अब दोस्तों ये चिंगारी उठ बार बार उठने से क्या होता है कि जो हमारे socket होते हैं या जो हमारे स्विच होते हैं वो जल जाते हैं, उसका बहुत ज़्यादा गर्म हो जाते हैं कभी-कभी। जैसे अगर आप उसको बार बार यूज़ कर रहे हैं, बार बार लगा रहे हैं, बार बार निकाल रहे हैं, तो वो स्पार्किंग हो हो के वो ख़राब हो जाता है। तो आप इसको बचने के लिए आप हमेशा जब इसको स्विच को किसी भी लोड को socket में लगाएं, उसका आप top लगाएं, तो स्विच को ऑफ करके फिर आप उसको लगाने के बाद फिर आप इसको ऑन करिए, तो उसमें जो चट की आवाज़ नहीं आएगी। अगर आप इसको ऑन करके करेंगे तो जाहिर सी बात है कि इसमें चट की आवाज़ आती रहेगी। और दोस्तों ये सेफ्टी के नज़रिए से भी बहुत ही अच्छा है, क्योंकि मान लीजिए कि हमारा कभी-कभी इस पॉइंट पे earth हमारा नहीं होता है, ठीक है, तो earth नहीं होता है तो हम डायरेक्ट इसको हमने इसमें जोड़ दिया। अब अगर इसमें कोई मान लीजिए हीटर या कॉइल है, ठीक है, अब अगर इसमें हम सप्लाई डायरेक्ट हमें जोड़ दिया, अगर इसमें कोई दोष है, कोई इसका earth हो रहा है या कुछ भी हो रहा है, तो ये तुरंत शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। और अगर कोई सेफ्टी नहीं लगा हुआ है तो हमारे एक्सीडेंट भी हो सकता है, कुछ भी मतलब कुछ भी दुर्घटना हो सकती है। तो जब भी आप, आप हमेशा कोशिश कीजिए कि जब भी आप वायरिंग करवाइए तो इसमें अर्थिंग आप ज़रूर डलवाइए, ठीक है। अब अर्थिंग आप डलवा देंगे तो जो भी इसमें अगर दोष होगा तो ये तुरंत ही ग्राउंड हो जाएगा, अर्थिंग हो जाएगी। और हमेशा जो है स्विच को ऑफ करके ही किसी भी उपकरण को जोड़िए तो ये दिक्कत नहीं आएगी।
अब दोस्तों ये चट की आवाज़ आने का एक और भी कारण है, क्योंकि इसका जो रेजिस्टेंस भी होता है, तो इसका रेजिस्टेंस होने के कारण भी इसमें जब लोड बहुत ज़्यादा इसमें लोड पड़ता है, तो इसीलिए आप जब भी आप हैवी जब लोड होता है तो उसमें आप 16 एम्पियर का socket का और स्विच का ही यूज़ करें। और जो नॉर्मल उपकरण होते हैं, जैसे पंखा हो गया, कुछ और भी आप ले लीजिए, तो उसमें आप 6 एम्पियर का socket यूज़ कर सकते हैं, वो ख़राब नहीं होगा। लेकिन अगर आप हीटर के लिए 5-6 एम्पियर का अगर socket यूज़ करेंगे तो ये जल्दी ख़राब हो जाएगा। और अगर आप स्विच को ऑफ करके करते हैं तो इसकी लाइफ और ज़्यादा हो जाएगी। अगर आप स्विच को ऑन करके इसको आप यूज़ करते हैं तो ये जल्दी ख़राब हो जाएगा और ये ख़राब हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको जानकारी अच्छी लगी होगी, और अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन बटन ज़रूर दबा दीजिएगा।